हमारे साथ तो गुरुग्राम से गुरुदेव सिंह जी मौजूद हैं। आ, नमस्कार, सवाल पूछिए अपना सर।
हाँ नमस्कार मैम। मैम मैं मेरे पास डेक्सॉन पड़े हुए हैं दस शेयर फोर्टी फोर के हिसाब से, four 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 zero zero.
जी, Four four zero zero पे लिया आपने।
Hello.
अच्छा, कंग्रेचुलेशन सर, काफ़ी अच्छे भाव पर लिया है और मुनाफा भी आपको हो रहा है।
हाँ जी।
शेयरों की संख्या थोड़ी और ज़्यादा होती तो मुनाफा और बेहतरीन हो रहा होता। लेकिन आज डिक्सन टेक हम देख रहे हैं ऊपर भी है, नौ परसेंट के करीब कारोबार कर रहा है। कंपनी के कुछ दिन पहले नतीजे भी आए थे, वो भी अच्छे थे। और इसके अलावा कंपनी देखिए डाइवर्सिफाई भी कर रही है अपने पोर्टफोलियो में। आज खबर भी आई है, कंपनी ने एसर के साथ भी करार किया है, रियलमी के साथ भी कुछ टाई अप किए हैं, जिसके चलते आज करीब साढ़े आठ परसेंट से ज़्यादा की तेज़ी डिक्सन टेक में देखने को मिल रही है। विवेक जी, कैसी लग रही है आपको ये कंपनी? काफ़ी समय से होल्ड कर रहे हैं, लॉन्ग टर्म निवेशक हैं। स्टॉक इनके जो खरीदारी की थी इन्होंने जिस लेवल पर, वहाँ से ऑलमोस्ट दुगने से भी ज़्यादा हो चुका है। समय देना चाहिए और होल्ड करें स्टॉक को।
गुड मॉर्निंग पूजा, सभी को गुड मॉर्निंग। देखिए, पहली चीज तो डिक्सन का जो रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड है ये करीबन अट्ठाईस एक परसेंट है, तो मतलब बहुत ही शानदार कंपनी है ये। और मुझे लगता है कि आगे चल के जो ई एम एस स्पेस है, पर्टिकुलरली जो ई एम एस बोलते हैं इलेक्ट्रॉनिक मैन्युफैक्चरिंग सर्विसेज, यहाँ पे आप आगे चल के सेमीकंडक्टर, चिप्स और जैसे डिक्सन अभी नए नए करार भी कर रही है, इसी का पूरा दौर चलने वाला है अगले एटलीस्ट तीन से लेके पांच साल तक। तो मुझे लगता है कि स्टॉक लॉन्गर टर्म में बहुत अच्छा करेगा। आपको शॉर्ट टर्म में देखिए आज आठ परसेंट करीबन सात सौ रुपये बढ़ चुका है, तो वैल्यूएशन वाइज कोई एंगल से सस्ता नहीं है, लेकिन वैल्यूएशन इतना हाई इसके लिए चल रहा है क्योंकि आगे चल के क्या होने वाला है कंपनी में, ये भी बाजार को बहुत उम्मीदें हैं। तो मुझे लगता है कि लॉन्ग टर्म के लिए अच्छा है, शॉर्ट टर्म में हो सकता है कि आपको या तो थोड़ा बहुत प्रॉफिट बुक करना चाहिए या फिर लॉन्ग टर्म के लिए रेडी हो तो जस्ट होल्ड करिए, मतलब फ्रेश एंट्री की सलाह नहीं रहेगी, लेकिन कंपनी बहुत शानदार है।